महाराष्ट्र के लाखों कर्मचारी पुरानी पेंशन की मांग को लेकर पाँच दिन से लगातार हड़ताल कर रहे हैं, लेकिन सरकार है कि इस तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही है। सरकार की तरफ से अभी तक कोई बयान नहीं आया है। सारी सेवाएं चरमरा गई हैं, लेकिन आम जनता भी इन कर्मचारियों के सपोर्ट में एक शब्द नहीं बोल रही है, क्योंकि आम लोगों के लिए तो ये व्यवस्थाएं हमेशा से ही चरमराई रहती हैं। ये वही कर्मचारी है, जब आम लोग इनके पास किसी काम के लिए जाते हैं तो कल आना, परसों आना, चार दिन बाद आना, महीनों काम को लटकाया जाता है और बिना रिश्वत लिए कोई काम ये कर्मचारी करते नहीं हैं। ये वही कर्मचारी हैं जो ईवीएम को लेकर जब भी कोई बात उठाई जाती है तो ये किसी के सपोर्ट में आते ही नहीं है। ये वही कर्मचारी है जो मतदाता सूची में गड़बड़ियां करते हैं। ये वही कर्मचारी है जो ईवीएम में भी गड़बड़ियां करके उन नेताओं को जिताते हैं जिनसे आज ये पुरानी पेंशन मांग रहे हैं। आम जनता के मन में इन कर्मचारियों के लिए बिल्कुल भी सहानुभूति नज़र नहीं आ रही है, बल्कि सोशल मीडिया पर लोग इनका मजाक उड़ा रहे हैं। इनके काम करने की स्लो जो काम करने की आदत है, इस आदत ने अपने ही हित के आंदोलन के लिए इन्होंने इतने साल लगा दिए कि 2005 में पेंशन बंद हुई और आज ये 2023 में आंदोलन कर रहे हैं। ये मीडिया, ये जो मजाक है, ये सोशल मीडिया पर आम जनता उड़ा रही है। कारण ये कर्मचारी खुद हैं। यही नहीं, जो न्यूज़ चैनल है वो इनके धरना स्थल पर जाकर इनसे पूछ रहे हैं कि जिन लग्जरी गाड़ियों में आप आए हैं इस धरना स्थल पर, क्या वो आपकी है? और वो कह रहे हैं बड़े खुशी के साथ कि हाँ, ये हम मोटी मोटी तनख्वाह लेकर काम करने वाले ये कर्मचारी आज अपने लिए पेंशन तब मांग रहे हैं जब वो रिटायर होने की स्थिति में आ गए। इतने साल उनको इसलिए पता नहीं चला क्योंकि वो तनख्वाह लेने, मोटी मोटी तनख्वाह लेने में और ऊपर से नीचे से तमाम जगहों से कमाने में व्यस्त थे। और अब जब वो रिटायर होने की स्थिति में आए तब उनको लगा कि रिटायरमेंट के बाद क्या, तो फिर वो पुरानी पेंशन की डिमांड के लिए धरने स्थल पर आ गए। लेकिन इनमें से बहुत सारे कर्मचारी अभी भी ऐसे हैं जो धरने पर नहीं आ रहे हैं। धरने के नाम पर कहीं रिसोर्ट में, कहीं शिमला मनाली में, तो कहीं पर अपने फार्म हाउस में छुट्टियां बिता रहे हैं। ये इनकी आदत है और यही कारण है कि लोग इनके सपोर्ट में नहीं आ रहे हैं, क्योंकि ये लोगों ने आम लोगों के हित में कभी काम नहीं किया। उनके लिए ये व्यवस्थाएं हमेशा से चरमराई ही रहीं।
बल्कि कुछ बेरोजगारों ने तो मोर्चा निकालकर सरकार को ये ज्ञापन सौंप दिया कि ये जो पेंशन मांग रहे इन कर्मचारियों को हटा दो, इनकी जगह पे हमें रख लो, हम इनसे आधी तनख्वाह पर और बिना पेंशन के काम करने को तैयार हैं। ये हालत है। बहुत सारी स्वयंसेवी संस्थाएं इनकी जगह काम करने को खुद आगे आ रही हैं और शिक्षा में ये प्रयोग गढ़चिरौली में हो रहा है कि शिक्षा व्यवस्था संभालने के लिए कुछ संस्थाएं, स्वयंसेवी संस्थाएं आगे आ रही हैं और कह रही हैं कि इनको हड़ताल पे रहने दो, इनको निकाल दो, हम इनकी जगह काम करेंगे। सोचिए कितनी भयानक स्थिति है कि ये वैसी ही है जैसे बहुत सारे गुलामों को एक कमरे में बंद कर दिया जाए, महीनों उनको भूखा रखा जाए और ऐसी एक दिन स्थिति आती है कि यही गुलाम अपने दूसरे साथी को अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए अपने दूसरे साथी को खाने को तैयार हो जाता है, उसे मार डालता है, उसे खा खा लेना चाहता है। ये वो परिस्थितियाँ बन गई है। और ऐसी परिस्थितियाँ किसने बनाई, क्यों बनी ये परिस्थितियाँ कि चारों तरफ हाहाकार है, लोग बेरोजगार हैं, लोग चाहते हैं कि ये नौकरी से हटे, इनकी जगह हम नौकरी पर आ जाएं, भले ही थोड़ा कुछ मिले लेकिन नौकरी मिल जाए। और इस स्थिति को बनाने में हमारे ये जो नेता हैं ये कामयाब हो गए। ये चाहते थे कि ये स्थिति बने कि लोग एक दूसरे को खाने लग जाएं, लोग इस तरह मोहताज हो जाएं कि उनके थोड़े से छींटे हुए, थोड़े से फेंके हुए टुकड़े को झेलने के लिए लाखों की भीड़ आ जाए। क्योंकि आप सभी जो है ना अपने संवैधानिक हक अधिकार की बात करने लगे थे, इसलिए उन्होंने पूरी प्लानिंग के साथ आपको उस मुकाम पर, उस मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया है कि आप अब सिर्फ अपने जीने तक की बात सोच सको, उसके आगे की नहीं। आप ये सोचो कि आज रात हम क्या खाएंगे, कल सुबह हमारी कैसी होगी। बस इस जगह तक लाकर उन्हें छोड़ना है और उसकी शुरुआत हो चुकी है। संवैधानिक हकों की बात तो बहुत दूर रह जाएगी, क्योंकि उन्हें गुलामों की ज़रूरत है और वो आप धीरे-धीरे बनते जा रहे हैं।